अभी इस वक्त मैं मौजूद हूं दरभंगा जिला के गौड़ा बौराम प्रखंड के बंगट्टा गांव में। kasror karkauli ये पंचायत है और इस पंचायत में एक किसान के खेत में आग लग जाती है अचानक दोपहर में, और इसकी सूचना तब लोगों को मिलती है जब खेत के गेहूं जलकर पूरी तरह से राख हो जाता है। वो किसान हमारे साथ मौजूद है, लेकिन उससे पहले ये तस्वीर आपको दिख रहा होगा, पीछे पूरा खेत में गेहूं था और गेहूं का जो फसल है वो कहीं ना कहीं जलकर राख हो गया है। जलाने वाले कौन थे और किसने जलाया इसकी अभी तक कोई पता नहीं चल पाया। हालांकि लोगों का एक संदेहास्पद मामला यहाँ पर है कि कहीं हो सकता है कि कोई छोटा बच्चा जिन्होंने लगा दिया हो या फिर किसी से दुश्मनी हो, शायद वो भी लगा सकता है। लेकिन ये कह लीजिए कि यहाँ किसने आग लगाया। आप अपना नाम बता दीजिए।
मोहम्मद सिकंदर।
अच्छा, बांट के घर हुआ आपका?
जी जी।
ये दोनों खेत आप ही का है?
जी।
आ, कितना खेत होगा आपका?
करीब तीन दियाद में मिला के दो बीघा है।
अच्छा, तो आपको कैसे पता चला कि खेत में आग लग गया है?
हम तीन दियाद।
सूचना कब मिली?
सूचना जब आग लग लग गया था तो हम आदमी सब, गांव का आदमी सब दौड़ा और देखा कि धुआं आग लगा हुआ है तो बाल्टीन लेकर के दौड़ा, आग पे तो काबू पा लिया गया।
हम्म हम्म हम्म
उसके बाद हमको सूचना मिला तो हम खेत पर आए तो देखे कि फसल पूरा मेरा जल के जब तक ख़त्म हो गया था, कुछ भी नहीं बचा।
जल गया है। अच्छा, कुछ भी नहीं बचा। तो इसकी सूचना दी आप सीओ साहब को सूचना दी है?
हाँ, सीओ साहब के लिए आवेदन बना है अभी।
अभी आवेदन भी बनाए हैं।
अच्छा, सीओ साहब को। क्या नाम है आपका?
रज़ी अहमद बंगराटा।
अच्छा, कहाँ घर हुआ आपका? ये आपका ही खेत है?
जी जी जी।
अच्छा, तो सीओ साहब को सूचना दी है इस मामले में?
हाँ, सीओ साहब को हम लोग मुखिया को कहा, सीओ साहब को फ़ोन लगाए तो लगा नहीं, तो मुखिया बिजली पासवान को कहा, उन्होंने कहा कि हम सीओ साहब को सूचना दे दिए हैं, आ, हम चार बजे आ रहे हैं, बेनीपुर में हैं, आ, उसके बाद आकर के देखते हैं, जैसा जो होगा वो करेंगे।
हम्म
फिर जो है हमने मीडिया को सूचना दिया, सब मीडिया वाले सब यहाँ पहुँच गए हैं खेत पे।
आप लोगों की क्या मांग है?
हम लोगों की मांग है कि भाई खेत जल गया, इसको देख लिया जाए, जो हो जैसा हो, जो फैसला हो वो करे।
अच्छा, ये लोग गरीब किसान हैं और किसान जो है वो कहीं ना कहीं ऋण पर लेकर के खेती करते हैं। खेती इसलिए उम्मीद से करते हैं कि पूरे साल मेहनत करने के बाद जो छः माह का मेहनत होता है वो इसी समय में इनको मिलेगा। लेकिन फसल कटने से पहले जब फसल जलकर राख हो जाए तो आप सोच सकते हैं कि किसान के दिल पर क्या बीत रहा होगा। एक बच्चे से ज़्यादा प्यार करने वाले किसान अपने फसल को जला हुआ देखकर कहीं ना कहीं इस बात से बहुत गंभीर रूप से ये कह लीजिए थोड़ा सा निराशजनक है कि इनका जो फसल था वो अब जलकर राख में तब्दील हो चुका है। हालांकि अंचल अधिकारी गौड़ा बौराम को सूचना दिया गया है, एक लिखित आवेदन आपके पास आवेदन भी था, इन्होंने लिखित आवेदन देकर उनको सूचना दिया है।
आवेदन है।
और अभी गौड़ा बौराम में प्रखंड में जो अंचल अधिकारी है वो प्रभार में बीडीओ साहब है, प्रखंड के विकास पदाधिकारी है, इनके हाथ में ये आवेदन है और इस आवेदन के माध्यम से इन्होंने एक सूचना दिया है कि मेरा फसल जलकर राख हो गया है, ताकि इनको जो अगर तक कार्रवाई हो वो करके घटनास्थल की जांच करके इनको जो आर्थिक मुआवजा मिलना चाहिए वो मुआवजा देने का काम करे। हालांकि बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का भी यही पर्पस रहा है, यही दावा रहा है कि, कि भी किसी भी किसान का अगर फसल क्षति होता है, उनका फसल अगर खेत में लगा हुआ जलकर राख हो जाता है तो इस परिस्थिति में किसान को मुआवजा दिया जाए। तो कहीं ना कहीं भारत सरकार और राज्य के सरकार दोनों मिलकर जो मुआवजा देते हैं किसानों को वो मुआवजा मिलने चाहिए। तस्वीर देखिए, बहुत सारे बच्चे छोटे-छोटे यहाँ आए हुए हैं, इसी में से कोई बच्चा आग लगा दिया होगा, इस बात का भी लोग आ, तरह तरह की चर्चा गांव में हो रही है कि कहीं ना कहीं ये बच्चे तो नहीं लगा दिया आग, या ये हो सकता है कि कोई असामाजिक तत्व के जो लोग होते हैं गांव में, बीड़ी सिगरेट पीने वाले ऐसे लोग भी होते हैं जो गांव में इस तरह से घटना हमेशा कर देते हैं। और ये देखिए पूरा फसल जो है आगे तक दिखाएंगे आपको, सब जलकर इसमें राख में तब्दील हो गया है। कहीं ना कहीं जो किसान है यहाँ के वो बहुत दुखी है। दुखी इस बात से है कि बहुत मुश्किल से, बहुत मशक्क़त के साथ, बहुत मेहनत के साथ फसल किए, लेकिन वो फसल उगाही, ये कह लीजिए फसल बुआई से लेकर के कटनी तक का जितना मेहनत इनका था वो अब पानी में पानी में मिल गया है। इसलिए कि अब उम्मीद था इनको कि कहीं ना कहीं फसल होता तो पूरे छः महीना साल भर हम लोग घर में बैठकर गेहूं की रोटी आराम से खाते, लेकिन अब उस पानी फिर गया। एक और लोग हैं, उनसे बात करेंगे। आप इसी गांव के हैं, बताइए आपका क्या नाम है?
जी। भंगराटा मोहम्मद फिरोज़।
मोहम्मद फिरोज। आ, किसान का खेत जल गया है, क्या कहेंगे? पूरा गेहूं जल गया।
ये तो मेरा खेत था, यहाँ पे जब हम आए तो देखे तो आग लगा हुआ था।
हम्म हम्म
उसके बाद जो है कि बहुत सारा आदमी आए, जब तक तो जल के बाहर हो गया था।
हम्म बाहर हो गया। तो क्या होना चाहिए गरीब के साथ?
ये तो हम लोग को तो जल गया, अब इसका क्या होगा?
चलिए, हर आदमी की एक ही मांग है कि प्रशासन इन पे त्वरित कार्रवाई करे और जो संकलन करके इनको आवेदन में दिया गया है उस पर संज्ञान लेते हुए इनको जो आर्थिक मुआवजा है कहीं ना कहीं वो मिलना चाहिए।
कुछ सर।
और इस मुआवजे को लेकर इन्होंने एक आवेदन भी दिया है। हालांकि फायर ब्रिगेड की गाड़ी को भी सूचना दी गई थी, लेकिन फायर ब्रिगेड की गाड़ी जब तक आती पता चला कि उससे पहले जलकर सब कुछ ख़त्म हो चुका था। तो कहीं ना कहीं जो किसान है वो अब इस बात से दुखी है कि उनका जो फसल था पहले हरा भरा था और फिर इस स्थिति में आया और अब जलकर पूरा खेत काला हो गया, यानी राख में तब्दील हो गया है। तो किसान है वो लोग भी है और बहुत सारे मीडिया बंधु भी आए हुए हैं, बहुत सारे लोग उनसे बातचीत भी कर रहे हैं। किसानों को कहीं ना कहीं जिस जितना मेहनत कीजिए, जितना लागत उनका लगा था वो लागत अब उनको प्रशासन पे भरोसा है, उम्मीद करते हैं कि प्रशासन इस पर त्वरित कार्रवाई करेगी और निश्चित रूप से सीओ साहब यानी कि प्रखंड गौड़ाबौराम के जो अंचल अधिकारी है मुखिया जी के द्वारा जब उसको लिखित सूचना दी जाएगी, मुखिया जी ने कॉलिंग के सूचना दी है, मौखिक रूप से सूचना दिया है, हालांकि जो किसान है वो भी लिखित रूप से सूचना दिए हैं। तो कहीं ना कहीं जो फसल का नुकसान हुआ है उनका आर्थिक मुआवजा जो होता है जो सरकार की तरफ से मिलता है, चाहे वो बिहार सरकार की तरफ से हो, राज्य सरकार के जो इकाई की तरफ से हो, या फिर ये कह लीजिए जो किसान सलाहकार है पंचायत के, उनसे मिल करके जो भी आर्थिक मुआवजा है इन लोगों को दिया जाए। आप इसी गाँव के हैं?
जी।
अच्छा, क्या कहेंगे, फसल नुकसान हो गया है?
Fasal नुकसान हो गया है तो बहुत दुखद बात है।
हम्म
इसमें तो कोई बच्चा उच्चा लगाया होगा कभी नहीं तो जी।
बच्चा ही लगा होगा। तो हर माँ बाप को अपने बच्चे पर सचेत होना चाहिए कि नहीं?
सचेत करना चाहिए।
और निश्चित रूप से जो बच्चे हैं, जो पेरेंट्स होते हैं, उनको भी अपने बच्चे और गार्जियन को भी ध्यान देना चाहिए कि हो सकता है कि हमारे बच्चे के हाथ में एक छोटे से माचिस का तिनका हो और कहीं वो ऐसा मिसबिहेव न कर दे जिसके कारण पूरा किसान जो है उसका गेहूं जलकर जिस तरह से राख हो गया है और बड़ा क्षति, बड़ा नुकसान का उठाना पड़ जाए किसान को। तो हर माँ बाप को अपने बच्चे पर पूरी तरह से निगरानी भी रखना है, उस पर ध्यान भी देना है। चलिए नेक्स्ट खबर के साथ फिर आपसे हम मुखातिब होंगे, तब तक के लिए मुझे भी इजाज़त दीजिए, धन्यवाद।